Hello my dear students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं प्रज्ञा गुप्ता एक बार फिर हाजिर हूँ आपके लिए आपकी पाठ्य पुस्तक का पाठ भविष्य का भय, जो कि है पाठ चौदह, उसके बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर। आशा पूर्णा देवी जी द्वारा लिखा गया ये पाठ, ये कहानी हमने बहुत अच्छे से पढ़ी थी, समझी है, तो अब नंबर है आपको उसके जवाब देने का। तो चलिए शुरू करते हैं। विकल्प, यहाँ पर आपको 20 विकल्प मैं आपसे पूछने वाली हूँ। जी हाँ, बिल्कुल सही समझ रहे हैं आप। आपको करना है अपना सेल्फ इवैल्यूएशन यानी कि स्व मूल्यांकन। फटाफट कमेंट बॉक्स में जवाब देते जाइए और मेरे उत्तरों से अपने उत्तर मिलाते जाइए। ईमानदार आप हैं ही, हम आखिरी में डिस्कस करेंगे और आप अपने नंबर जो हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में भेजिएगा। फिर मैं आपको बताऊंगी कि आपके नंबर कितने हैं, तो अभी कितनी और तैयारी की ज़रूरत है, और अगर बहुत अच्छे नंबर हैं तो आपके लिए बजेंगी तालियां। तो शुरू करते हैं। पहला अभ्यास, प्रस्तुत पाठ की लेखिका हैं। यहाँ पर चार विकल्प दिए हुए हैं जो कि बहुविकल्पीय प्रश्नों में तो प्रमुखता से होते ही हैं। महादेवी वर्मा, आशा पूर्णा देवी, विजया देवी या फिर शुभश्री वर्मा। तो आपको बताना है इसका सही जवाब। जी हाँ, आप हैं बिल्कुल सही। इस पाठ की लेखिका हैं आशा पूर्णा देवी जी। बढ़ते हैं अपने अगले विकल्प की ओर, जो कि है अंक दो के लिए। इस यह पाठ किस विधा में लिखा गया है? विधा का मतलब होता है, जी हाँ, अब तो आप बहुत अच्छे से जान चुके हैं, विधा का अर्थ होता है पाठ लिखने का जो तरीका है वो क्या है। ठीक है, गद्य की कुछ विधाएं होती हैं जिनमें से कुछ यहाँ पर ऑलरेडी दी हुई हैं, जैसे ये नाटक है, ये कहानी है, ये निबंध है या फिर ये एक उपन्यास है। तो आप यहाँ पर देखेंगे क्या ये नाटक विधा में है, कहानी है, निबंध है, उपन्यास है। तो जी हाँ, आपका जवाब है बिल्कुल सही, यह एक कहानी है। क्योंकि कहानी इसलिए है ये क्योंकि इसमें घटना का वर्णन एकदम डायलॉग टू डायलॉग दिया हुआ है, है ना। इसने ये कहा, उसने ये कहा, ऐसा हुआ, वैसा हुआ, और अंत में कहानी एक पूर्णता की ओर पहुंच गई। ठीक है, तो इसलिए ये एक कहानी है। देखते हैं अगला प्रश्न, भविष्य का भय पाठ में किसके प्रति संवेदना जागृत करने की चेष्टा की जा रही है? यानी इस पाठ में किनके लिए ये कहा जा रहा है कि ये पाठ किनके लिए, स्पेशली किसके लिए लिखा गया है, किसके बारे में ये कह रहा है। बीमार बच्चों के प्रति संवेदना व्यक्त की जा रही है, कमजोर बच्चों के प्रति संवेदना व्यक्त की जा रही है, निर्धन या असहाय बच्चों के प्रति संवेदना व्यक्त की जा रही है, या फिर दृष्टिहीन बच्चों के प्रति संवेदना व्यक्त की जा रही है। ठीक है, तो आपको जानना है यहाँ पर सही जवाब। तो सही जवाब है निर्धन व असहाय बच्चों के प्रति सहानुभूति और जो संवेदना है वो यहाँ पर जागृत की जा रही है। अब निर्धन मतलब जिनके पास कुछ नहीं है, जिनके पास धन नहीं है, असहाय मतलब जिनकी सहायता के लिए भी कोई नहीं है, तो वो हमारी ही तरफ देखते हैं और हमारा फर्ज बनता है कि हम साधन संपन्न हैं तो उनकी सहायता करें। तो इस प्रकार हम इसका उत्तर ये वाला ग वाला यहाँ पर जानेंगे। अगला प्रश्न है, तुलतुल किस प्रकार परिवार से संबंध रखती थी? परिवार का मतलब यहाँ पर परिवार की आर्थिक स्थिति से है। तो यहाँ पर वो गरीब परिवार से संबंध रखती थी या वो साधन संपन्न परिवार यानी मिडिल क्लास लोग, है ना। साधन संपन्न मतलब जो जीवन की भौतिक वस्तुओं की जो आवश्यकताएं हैं वो लगभग उनके घर में सारी थी, तो ऐसे परिवार से संबंध रखती थी, या फिर किसी रूढ़िवादी परिवार से जहाँ पर पुरानी परंपराएं मानी जाती हों और जो पुराने बरसों से चले आ रहे ढकोसले वाले नियम हैं वो सब माने जाते हों, या फिर अत्यधिक अमीर परिवार से, बिल्कुल ऐसे परिवार से जहाँ पर रुपए पैसे की कोई कमी नहीं थी, चुटकियों में काम हो जाता, नौकर चाकर लगे होते हैं, तो अत्यधिक अमीर परिवार से। तो यहाँ पर आपको बताना है, तो हमने जब कहानी पढ़ी है तो हमने कहानियों की यही विशेषता होती है, बहुत छोटी-छोटी बातों का सूक्ष्मता से उसमें वर्णन होता है। तो हमने पढ़ा है कि दादी ने क्या कहा, पापा ने क्या कहा, दादा ने क्या कहा, भाई ने क्या कहा, कौन क्या कर रहा था। तो छोटी-छोटी बातों के माध्यम से हम इस कहानी की आर्थिक स्थिति को भी समझ सकते हैं। तो जी हाँ, अब आप देंगे इसका सही जवाब। तो तुलतुल ना तो गरीब परिवार से थी, ना बेहद अमीर परिवार से थी, ना ही वो रूढ़िवादी परिवार से थी। तो सही उत्तर है साधन संपन्न परिवार से वह संबंध रखती है। साधन संपन्न मतलब जहां पर जीवन की जो भौतिक आवश्यकताएं हैं वो सारी की सारी वहां मौजूद थी। तुलतुल किस चीज से आहत हो गई थी? आहत का मतलब होता है बहुत हर्ट हो जाना, है ना। कभी-कभी होता है ना हम किसी बात से हर्ट हो जाते हैं, गुस्से से, दुख से, अपमान से, या फिर उपरोक्त सभी। क्या उसको जो दूसरों का बातें सुनने को मिल रही थी उससे उसे बहुत गुस्सा आ रहा था, या उसे दुख हो रहा था कि उसने कुछ गलत कर दिया क्या? अपमान से यानी जो उसको अपमान प्राप्त हो रहा था घर में, जो डांट पड़ रही थी, क्या वो उससे बहुत ज़्यादा आहत थी, या फिर इन तीनों ही चीज़ों से वो आहत थी? तो आपको बताना है यहाँ पर सही जवाब कि किन चीज़ों से वो आहत थी। तो यहाँ है सही जवाब, जी हाँ बिल्कुल सही, क्लैप फॉर योरसेल्फ, 5 अंक हुए आपके। उपरोक्त सभी, उसको गुस्सा भी था, उसको दुख भी हो रहा था, वो अपमान भी महसूस कर रही थी, तो इस प्रकार वो इन चीज़ों से आहत थी। अगला है, तुलतुल को घर का काम करने को क्यों कहा गया? यानी जब वो आई तो उसको बहुत सारे काम बताए गए उसकी दादी और मम्मी की तरफ से, तो वो उसको क्यों बताए गए वो आपको जवाब देना है। विकल्प है पुरस्कार स्वरूप, क्या उसने कोई अच्छा काम किया था जिसका बहुत पुरस्कार देने के लिए उसको ये काम बताए गए थे? दंड स्वरूप यानी कि क्या उसने कोई गलती की थी या उससे कुछ परेशानी के लिए उसको दंड दिया जा रहा था, प्रशंसा स्वरूप यानी तारीफ करवाने के लिए या फिर तारीफ करने के लिए उसे काम करने को कहा जा रहा था, और अंतिम विकल्प है सिखाने के लिए कि भाई घर का कामकाज कुछ सीखो तुम, इसलिए किया जा रहा था। तो आपको बताना है इसका सही जवाब। पाठ के दौरान हमने पढ़ा था और जस्ट इसके पहले जो विकल्प अभी हमने पढ़ा, ठीक है, उसमें भी आपने जाना कि तुलतुल क्यों आहत थी, तो आधा उत्तर जो है वो आपको यहाँ पर भी समझ में आ जाएगा। तो बिल्कुल सही है आपकी सोच और आपका जवाब कि तुलतुल को ये घर के सारे काम जो बताए जा रहे थे वो दंड स्वरूप बताए जा रहे थे, क्योंकि ऐसा माना जा रहा था कि उसकी वजह से जो मेहरी है वो काम छोड़कर चली गई थी। अगला देखते हैं प्रश्न सात, मेहरी की बेटी का नाम क्या था? मेहरी यानी होता है जो हमारे घर में हमारी सहायिका होती हैं, जो घर के घरेलू कार्यों के लिए हमारी सहायता करती हैं, तो उन्हें भी एक सम्मानीय संबोधन दिया जाता है, तो उसे हम मेहरी कह सकते हैं। क्या उस मेहरी की बेटी का नाम बिनी था, चिंकी था, टुनी था या फिर निकी था? तो इस पाठ में हमने बार बार उस लड़की का नाम पढ़ा है, तो उसका तो कोई कंफ्यूजन होने का सवाल ही नहीं उठता। तो जी हाँ, उसका नाम टुनी था। देखते हैं अगला विकल्प, अंतर्राष्ट्रीय बाल वर्ष के बारे में तुलतुल को किसने बताया था? इस पाठ के दौरान आपने अंतर्राष्ट्रीय बाल वर्ष के बारे में सुना, तो ये तुलतुल को किसने बताया था? क्या उसकी दीदी ने उसे बताया था? क्या उसकी मिस यानी कि स्कूल की किसी टीचर ने उसे बताया था? आंटी ने बताया था या फिर उसकी मित्र ने उसे बताया था? तो ये भी आपको जो जब हमने पाठ पढ़ा था तो एक काफ़ी बड़ा सा पैराग्राफ हमने इसके बारे में जाना था कि तुलतुल ने दो से तीन बार इस वाक्य का प्रयोग भी किया है कि मुझे मेरी खालिस्तान ने इसके बारे में बताया है। जी हाँ, तो सवाल का ये एक अंक हुआ आपका। बिल्कुल सही जवाब उसकी मिस यानी कि स्कूल टीचर ने उसे इस अंतर्राष्ट्रीय बाल वर्ष के बारे में बताया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अंतर्राष्ट्रीय बाल वर्ष में क्या करना था? अब अंतर्राष्ट्रीय बाल वर्ष के बारे में तो बता दिया, अब आखिर उसमें करना क्या था? बच्चों की देखभाल करनी थी, अच्छा खाना देना होगा उनको, खूब प्यार स्नेह देना था, या फिर उपरोक्त सभी। तो जी हाँ, आप जो सोच रहे हैं बिल्कुल जवाब है वही। तो जल्दी से मुझे बताइए कि आखिर आपने सोचा क्या है, और अगर आपने मेरे हिसाब से पढ़ाए हुए पाठ के आधार पर सोचा है तो आपका जवाब है बिल्कुल सही, जो कि है उपरोक्त सभी। अंतर्राष्ट्रीय बाल वर्ष में बच्चों की देखभाल, बच्चों को अच्छा खाना, खूब स्नेह प्यार, ये सारी चीज़ें उसी के अंतर्गत आती हैं। अब ऐसा नहीं है कि ये किसी बाल वर्ष जब तक चल रहा है सिर्फ तब तक करना है और उसके बाद ऐसा नहीं करना है, लेकिन इस बाल वर्ष के माध्यम से इस एक अच्छे कार्य की शुरुआत हो गई है, अब हम इसे हमेशा कंटिन्यू कर सकते हैं।
अगला प्रश्न है, तुलतुल ने टुनी, टुनी को ठंड में क्या करते देखा? <clears throat> ठंड का मौसम था, तुलतुल को सबसे पहली बार गुस्सा क्यों आया था? उसने टुनी को क्या काम करते देखा था? ठंड में कपड़े धोते हुए देखा था, चाय के बर्तन धोते हुए देखा, सफाई करते हुए देखा, या फिर पोछा लगाते हुए देखा था? तो अब उसने कोई एक दृश्य था, कोई एक काम था, जब वो सुबह उसने देखा तो तुलतुल क्या कर रही थी? जी हाँ, बिल्कुल सही है आपका जवाब। तुलतुल ने टुनी को सुबह सुबह चाय के बर्तन धोते हुए देखा था, वो भी ठंड में। तो तुलतुल को वहीं पर गुस्सा आ गया कि मेरी बराबर उम्र की लड़की है और सुबह सुबह ये अपनी पढ़ाई लिखाई और सारे काम छोड़कर ये ठंड में चाय के बर्तन धो रही है। तो उसको बड़ा गुस्सा आ गया था वहां पर, है ना। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। सभी छोटे बच्चों को खालिस्तान और खालिस्तान दिए किए जाने का अधिकार है। आपको यहाँ उचित शब्द भरना है इन दोनों खाली स्थानों में। प्यार और देखभाल, फिक्र और कद्र, खाना और कद्र, कपड़े और शरारत। तो इसमें से कौन सा विकल्प सही है? तो पहले आप सेट करके देख लें। सभी छोटे बच्चों को कपड़े पाने और शरारत किए जाने का अधिकार है, तो नहीं जम रहा है। सभी छोटे बच्चों को खाना पाने और कद्र किए जाने का अधिकार है, ठीक है, बट उतना सही नहीं है। सभी छोटे बच्चों को फिक्र पाने और कद्र किए जाने का अधिकार है, ठीक ठीक है। सभी छोटे बच्चों को प्यार पाने और देखभाल किए जाने का अधिकार है। तो अब आपको भरना है इन चारों में से उचित विकल्प। तो हम भरेंगे पाठ के आधार पर, और पाठ के आधार पर सही वाक्य है सभी छोटे बच्चों को प्यार पाने और देखभाल किए जाने का अधिकार है, यानी उनकी प्यार और देखभाल की जानी चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं। तुलतुल ने टुनी के हाथ से क्या छीनकर फेंक दिया? ऐसी कौन सी चीज थी जो उसने टुनी के हाथ से लिया और छीनकर फेंक दिया? क्या कील, कैंची, हथौड़ा या फिर चाकू? अब आपको वो स्थिति याद होगी कि टुनी ऐसा कौन सा काम कर रही थी जिसको देखकर तुलतुल बहुत भड़क गई कि तुम छोटी बच्ची, तुम पढ़ाई के लिए बनी हो, तुम्हें पढ़ना चाहिए और तुम ये सब काम कर रही हो। तो ऐसी कौन सी चीज थी इन चारों में से? जी हाँ, वहां उसके हाथ में था हथौड़ा, जो उसने लिया और फेंक दिया कि तुम आखिर ये सब कामों में क्यों लगी हुई हो, तुम्हें क्या करना चाहिए, तुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए। आ गए हैं हम विकल्प तेरह की ओर। स्कूल में किस ढंग से बात करनी पड़ती है, ये वाक्य स्पेशली बोला गया है टुनी तुलतुल की माँ के द्वारा बोला गया था। किसके लिए? तुलतुल को बताया गया था कि जब तुम स्कूल जाओगी तो स्कूल में तुम्हें कैसे बात करनी है, गंभीरता से, शांत होकर, थोड़ा सा बहुत हंसना नहीं, बोलना नहीं, गुस्से में नहीं और शोक में भी नहीं, या फिर सभ्यता से। तो कौन सी तरीके का प्रयोग वहां पर उनको बातचीत के लिए करना था? तो यहाँ जवाब है उपरोक्त सभी। यानी जब हम स्कूल में बात करते हैं किसी से तो हमारी बातों में गंभीरता यानी कि सिंसेरिटी भी होनी चाहिए, शांत मतलब थोड़ा सा पोलाइटली बात करना चाहिए, सभ्य मतलब सभ्यता एटिकेट्स होना चाहिए। तो बिल्कुल सही है आपकी सोच कि ये सारी की सारी चीज़ें बातचीत के दौरान हमारे लहजे में, जो हमारा बोलचाल का तरीका है, जो हमारा व्यवहार है, बिहेवियर है, उसमें ये चीज़ों के परिचय हमें मिलना चाहिए। अन्यथा क्या होगा, या तो हम वाचाल की तरह फेमस हो जाएंगे कि अरे ये तो बहुत बोलता है, इसकी बात पे क्या ध्यान देना, या फिर हम बहुत अमितभाषी की तरह हमारी पहचान, अरे ये तो बोलती ही नहीं है या बोलता ही नहीं है, इससे क्या बात करना। तो ये तीनों चारों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। चौदहवां प्रश्न हम कर रहे हैं, सुबह उठने पर तुलतुल ने क्या देखा? जब वो सुबह सुबह उठी, सबको समझा बुझाकर अंतर्राष्ट्रीय बाल वर्ष के बारे में बता दिया उसने, और उसने ये भी बता दिया कि टुनी का एडमिशन होना है, ये सारी चीज़ें उसने कर दी। लेकिन अब जब वो सुबह ये सब बातों से निश्चिंत होकर सोई तो सुबह उठने पर उसने क्या देखा कि पापा घर पर नहीं है, टुनी चाय के बर्तन धो रही है, मेहरी नहीं आई थी, या फिर का और खा दोनों। तो आपको यहाँ पर देना है सही जवाब, जो कि है बिल्कुल सही। अपने लिए एक बार जोरदार तालियां बजा लीजिए, क्योंकि सही जवाब है का और खा दोनों, यानी पापा घर पर नहीं थे जब वो सुबह सोकर उठी, जिस दिन टुनी का दाखिला कराने के लिए उसको स्कूल लेके जाना था, सुबह जब उसने देखा तो पापा घर पे नहीं थे और साथ ही साथ जो टुनी थी वो चाय के बर्तन धो रही थी। उसको देखकर बहुत गुस्सा आ गया कि सब कुछ मैं रात में सेट करके सोई और यहाँ सुबह वही का वही हाल है। तो इसी बात से वो काफ़ी भड़क भी गई थी। आ गए हैं अगले प्रश्न पंद्रह नंबर के प्रश्न पर। मेहरी ने अपने घर पहुंचकर क्या कहलवा दिया? मेहरी यहाँ से तो कहकर गई थी कि ठीक है मैं टुनी के पापा से बात करके बताऊंगी, लेकिन जब वो अपने घर पहुंची तो उसने घर से क्या मैसेज भेज दिया? तो आपको देना है सही विकल्प कि वह शाम को नहीं आएगी, वह शाम को आएगी, अब वह काम नहीं करेगी, या फिर वो बीमार है, या फिर वो आज देर से काम पर आएगी। तो इसमें से देना है आपको सही जवाब, और सही जवाब जो कि आपने सोचा है वही है जनाब। तो जी हाँ, वह है कि वह आज का आप वह काम नहीं करेगी। ऐसा उसने अपने घर जाकर एक सुखदा नाम की जो एक और मेहरी थी जो किसी अन्य कॉलोनी में आया करती थी, उससे ये संदेश भेजा था।
अगला प्रश्न है, नाना जी ने तुलतुल को कौन सी पुस्तक पढ़ने को दी? जब वो अपने नाना जी के घर गई थी, वहां पर नाना जी ने उसको कौन सी पुस्तक पढ़ने दी? बच्चे मन के सच्चे, दया के सागर विद्यासागर, सागर की लहरें या फिर दयावान विद्यासागर। इन चारों में से कौन सी पुस्तक उसको पढ़ने के लिए दी गई थी? आपका सोचा हुआ जवाब है बिल्कुल सही, दया के सागर विद्यासागर महाराज की पुस्तक उसको पढ़ने दी गई थी। कौन है ये दया के सागर विद्यासागर जी? तो ये विद्यासागर जी जैन धर्म के एक महाप्रवर्तक हैं, वे बहुत ही महान संत हैं जिनके बारे में अक्सर शायद आपने सुना होगा। तो उनकी पुस्तक टुनी तुलतुल को पढ़ने के लिए दी गई थी। ठंड से ठिठुरते लड़के को तुलतुल ने क्या दे दिया? जब पुस्तक पढ़ने के बाद उसने कुछ अच्छी बातें वहां से सीखी, उसी का परिणाम था ये दान। तो आपको बताना है कि जब तुलतुल ने ठंड से कुकुड़ते मतलब ठिठुरते हुए उस बच्चे को देखा तो उसने क्या किया? उसने अपना कंबल दे दिया, कार्डिगन दे दिया, हीटर दे दिया या फिर जैकेट दे दिया। तो आपको देना है इसका सही जवाब जो कि है बिल्कुल सही, उसने अपना कार्डिगन यानी कि स्वेटर टाइप जो होता है वो उस लड़के को ठंड से बचने के लिए दे दिया था। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। तुलतुल को भविष्य में किस बात का डर भी था? यहाँ पर आएगा डर। उसे किस बात का डर था? कि वह बड़ी होकर माँ की तरह उलट पुलट जाएगी, यानी माँ की तरह वो सब भूल भाल के अपने घर गृहस्थी में लग जाएगी और ये सब भूल जाएगी कि उसे असहाय और निर्धन बच्चों के लिए क्या करना है। उसे लगा वो बेवकूफ़ बन जाएगी, वह यह भूल जाएगी कि सभी लोग एक समान हैं। क्या वो ये भूल जाएगी? या फिर उपरोक्त सभी, यानी उपरोक्त सभी यानी ये चारों विक, तीनों विकल्प जो दिए हुए हैं यहाँ पर वो तीनों बिल्कुल सही हैं। तो आएगा यहाँ पर सही जवाब, जी हाँ, उपरोक्त सभी। उसको ऐसा लगता था कि वो बड़ी होने के बाद उसके दिमाग से सब उलट पुलट हो जाएगा और वो भी अपनी माँ की तरह नॉर्मल हो जाएगी और ये सब अपने फ़र्ज़ जो उसके हैं गरीब असहाय बच्चों की सहायता के, ये सब उसके दिमाग से निकल जाएगा, वो लोगों की बातों में बेवकूफ़ बन जाएगी। और तीसरा, वो ये भूल जाएगी कि सभी दुनिया के जो लोग हैं वो एक समान हैं। ठीक है, इस प्रकार उपरोक्त सभी है इसका सही जवाब। देखते हैं अगला विकल्प। तुलतुल के पेट में खालिस्तान रहे थे, कौन कूद रहे थे? चूहे, गिलहरी, छिपकली, बंदर। तो अब बंदर तो इसका जवाब हो नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर प्रयोग करना है आपको एक मुहावरा जो कि है तुलतुल के पेट में चूहे कूद रहे थे।
अगला और आखिरी विकल्प है विदेशी शब्द है। यहाँ पर विदेशी शब्द वो होते हैं जो कि किसी भाषा में, विदेशी भाषाओं के शब्द, जैसे कि हमारी हिंदी में अंग्रेज़ी, फारसी, इन सारी भाषाओं के तुर्की के शब्द आ गए हैं, वे कहलाते हैं विदेशी शब्द। आपको ये शब्द पढ़ के ही पता चल जाएगा कि ये हिंदी के तो नहीं है। पहला शब्द है यूनिफॉर्म, दूसरा है फ्रॉक और तीसरा है हुक्म। हुक्म मतलब आदेश देना। तो यहाँ पर कौन सा विदेशी शब्द है? जी हाँ, आपका जवाब है बिल्कुल सही। यहाँ पर सही जवाब है उपरोक्त सभी। क्यों उपरोक्त सभी? क्योंकि यूनिफॉर्म, फ्रॉक, हुक्म ये सब हिंदी के शब्द ना होकर विदेशी भाषाओं के शब्द हैं। तो आ गए हैं हम अपने विकल्प को समाप्त करके अपने अंतिम कार्य की ओर, जो कि होता है पुनरावलोकन। पुनरावलोकन यानी रिवीजन, जो कि आपको करना है अपनी पुस्तक से और सारे वीडियोस को एक बार स्पीड में फटाफट देखकर, ताकि आपको पता चल जाए कि कौन सा चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया है, कौन सा विकल्प इसमें से अच्छे से नहीं बन रहा है, कौन सा ऐसा उत्तर है जो आप नहीं कर पा रहे। तो जो भी मुश्किलें आपको आ रही हैं वो आप कमेंट बॉक्स में बताएं, वीडियो को दोबारा एक बार देख लें ताकि जो भी आपके संदेह या डाउट हैं वो क्लियर हो जाए। क्योंकि Magnet Brains चाहता है आपको हमेशा जीवन में ऊंचाई पर देखना, सफलता के आयाम पाते देखना, क्योंकि Magnet Brains आपके लिए जो भी सुविधाएं लाया है वो लाया है बिल्कुल पूरी तरह निःशुल्क। और Magnet Brains चाहता है कि आप अपने जीवन में बहुत नई सफलता के आयाम छुएं। आयाम छूने के लिए यहाँ पर Magnet Brains ने आपको दिए हैं कुछ गिफ्ट्स, जो कि हैं CBSE English medium, Hindi medium, UP board, bihar board, साथ ही साथ एनटीएसई, सीयूईटी, ओलंपियाड्स और स्पोकन इंग्लिश भी। बुक्स, ई बुक्स के कलेक्शन के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दी है वहां पर क्लिक करें। जैसे ही वो लिंक आप क्लिक करेंगे एक गूगल फॉर्म ओपन होगा, फॉर्म को फिल करें, सबमिट करें, ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आएगी हमारे पास और आपकी आवश्यक वस्तुएं पहुंच जाएंगी आपके पास। हमसे जुड़े रहने के लिए फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम की मदद आप ले सकते हैं। वीडियो को और चैनल को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और शेयरिंग तो बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, अगले पार्ट, अगली जानकारी के साथ। तब तक कीजिए मेरा इंतज़ार, खुश रहिए और अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। Bye bye.